नमस्कार दोस्तों, Logical Hindu यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, ajnabee धारावाहिक अपनी कहानी और बैकग्राउंड म्यूजिक के कारण काफी लोकप्रिय हुआ। इसका पहला एपिसोड उन्नीस सौ चौरानवे में DD metro पर प्रसारित किया गया। इस धारावाहिक के कुल 75 एपिसोड ही बनाए गए। इस धारावाहिक में डैनी मुख्य किरदार में थे। ajnabee धारावाहिक के सारे एपिसोड्स की कहानी डैनी ने ही लिखी थी। दरअसल ajnabee धारावाहिक एक नेपाली फिल्म साइनो से प्रेरित था। साइनो की कहानी भी डैनी ने ही लिखी थी। साइनो फिल्म को डैनी के चचेरे भाई उजैन ने बनाया था। ajnabee धारावाहिक को प्रोड्यूस रमेश शर्मा और डायरेक्ट मोहिंदर बत्रा ने किया था। ajnabee में डैनी एक रिटायर्ड आर्मी अफसर के किरदार में होते हैं, जो रिटायरमेंट के बाद जम्मू कश्मीर में रहने लगते हैं। वहां पर वह एक कमरा किराए पर लेकर रहने लगता है। उसी घर की मालकिन तृप्ति विधवा होती है। तृप्ति और उसका लड़का बिनू भी वहीं रहते हैं। बिनू और डैनी में गहरी मित्रता होती है। डैनी तृप्ति को भी समाज की गंदी नजरों से बचाता है, क्योंकि गांव में हर कोई उसकी इज्जत से खेलना चाहता है। ऐसे कहानी चलती रहती है। बाद में पुलिस डैनी को तृप्ति के पति के खून के जुर्म में पकड़ लेती है। तृप्ति और डैनी दोनों को धक्का लगता है। फिर डैनी को समझ में आ जाता है कि जिस आदमी के उसकी पत्नी आशा के साथ नाजायज संबंध थे वो तृप्ति का पति ही था। दरअसल डैनी की पत्नी आशा के एक आदमी के साथ नाजायज संबंध होते हैं। कारणवश डैनी दोनों को मारकर जम्मू कश्मीर के गांव में छुप जाता है। डैनी सारी कहानी तृप्ति को भी समझाता है। तृप्ति डैनी को माफ कर देती है और कहती है कि वो उसका उसकी सजा काटने तक इंतजार करेगी। जब पुलिस डैनी को ले जाने लगती है, बिनू बहुत रोता है। वो सीन जबरदस्त इमोशनल सीन होता है, जिससे देखकर कोई भी रो पड़े। ajnabee धारावाहिक ने कई स्ट्रगलिंग एक्टर्स की किस्मत खोल दी थी। ajnabee धारावाहिक से ही अरुण बख्शी, टीनू आनंद, परीक्षित साहनी, गोगा कपूर आदि एक्टर्स के करियर ने एक नई करवट ली और उन्हें नाम और शोहरत मिली। ajnabee की तगड़ी स्टारकास्ट और लोकेशन का खर्चा ही प्रोड्यूसर की मुश्किलें बढ़ा रही थी। दूसरी ओर DD metro के प्राइम टाइम के स्लॉट्स भी महंगे हो चले थे। यही कारण था कि हर बृहस्पतिवार दिखाए जाने वाले इस धारावाहिक को डेढ़ साल के अंदर बंद कर दिया गया। बीच में ये भी खबर उड़ी थी कि साइनो फिल्म के कॉपीराइट ओनर ने ajnabee के निर्माताओं के खिलाफ कोर्ट में शायद अपील भी की थी। कुछ भी हो, ajnabee की कहानी सच में दिल को छू जाने वाली कहानी है और इसका बैकग्राउंड म्यूजिक इस धारावाहिक पर चार चांद लगा देता है। बहुत कम लोगों को पता है कि ajnabee धारावाहिक से पहले साइनो फिल्म का ही एक हिंदी रीमेक बंधु भी बना था, जिसे उन्नीस सौ बानवे में रिलीज किया गया था। साइनो, बंधु और अजनबी तीनों की एक ही कहानी, पर तीनों सुपर डुपर हिट। खबर ये भी है कि आने वाले समय में डैनी एक अजनबी नाम से एक फिल्म भी लेकर आएंगे, जिसमें बिनू की भूमिका उनका बेटा रिनजिंग निभाएगा। इस फिल्म में बिनू बड़ा हो चुका होगा और वो अपने पिता को तृप्ति के पास वापस लेकर आएगा, क्योंकि जो पुलिस डैनी को पहले लेकर जा चुकी होती है वो पुलिस नहीं बल्कि पड़ोसी मुल्क की सेना के खुफिया लड़ाके होते हैं, जो डैनी से भारतीय फौज के राज उगलने के लिए उसका अपहरण करते हैं। इस फिल्म पर काम 2023 में शुरू होने की उम्मीद है। हम आशा करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। ऐसे ही दिलचस्प वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।